सो हेलो गाइस, फाइनली यदि आप लोग डिप्लोमा किए हुए हैं तो इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हैं और आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों हम बात कर रहे हैं national hydro electrical power corporation limited में जूनियर इंजीनियर के लिए आई हुई वैकेंसी के बारे में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे इस फॉर्म को कौन कौन अप्लाई कर सकता है और इसमें क्या क्या एलिजिबिलिटी मांगी है, इसका Exam Pattern क्या रहेगा और ये वैकेंसी जो है आपका परमानेंट है ये टेम्परेरी है। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर ले, वीडियो को आगे बढ़ने से पहले अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। इस चैनल पर आपको डेली गवर्नमेंट वैकेंसी से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देते रहते हैं। दोस्तों आपका फॉर्म जो है इकतीस जनवरी से अप्लाई होना स्टार्ट हो गया है, इकतीस जनवरी दो हज़ार बाईस से, और लास्ट डेट इसका जो है इक्कीस फरवरी दो हज़ार बाईस है। तो दोस्तों अब बात करिए आपका जो वैकेंसी है परमानेंट है कि टेम्परेरी है। तो दोस्तों ये जो आपका वैकेंसी है बिल्कुल दोस्तों ये जो है परमानेंट है, ठीक है। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इंटरप्राइजेस के थ्रू है, जिसमें जो है seventy seventy point nine five percent जो है ऑनर्ड जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ही है। तो अब बात कर लें इसमें जो है आपका जो है Salary की, तो आपकी इसमें Salary जो मिलने वाली है इसमें देख सकते हैं तीन जूनियर इंजीनियर के तीन पोस्ट पे, जैसे सिविल, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल के लिए अलग अलग डिपार्टमेंट निकली हुई है। इसमें आपको जो Salary मिलने वाली है छब्बीस उनतीस हज़ार छः सौ से लेकर एक लाख उन्नीस हज़ार पाँच सौ रुपये तक, प्लस आपको अलाउंस में भी मिलेगा। तो Salary सबकी सेम है। अब इसमें बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन में, आपका डिप्लोमा जो होना चाहिए, अगर आप सिविल से भर रहे हैं तो सिविल में होना चाहिए, अगर आप इलेक्ट्रिकल से भर रहे हैं तो आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की हुए हैं, इलेक्ट्रिकल से होना चाहिए। अगर आप जूनियर इंजीनियर के लिए जो है मैकेनिकल से भर रहे हैं तो आपका डिप्लोमा मैकेनिकल में होना चाहिए। नहीं अगर आपके पास ये नहीं है डिप्लोमा तो अगर आप हायर एजुकेशन हैं, ठीक है, टेक्निकल में हैं, तो आप B A B tech B E है तब भी आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन आप जिस ट्रेड से अप्लाई करेंगे उससे जो है उस डिपार्टमेंट से आपका जो है क्वालिफिकेशन होना चाहिए। अब यहाँ पे हम बात करते हैं आपका जो है एज की, तो इसमें एज जो मैक्सिमम दिया हुआ है तीस साल दिया हुआ है, इसमें मिनिमम एज नहीं दिया हुआ है। अगर आप एस सी एस टी हैं तो पाँच साल, ओ बी सी हैं तो तीन साल, अगर पी डब्ल्यू डी हैं तो पंद्रह साल तक आपको एज में रिलैक्सेशन मिलेगा। ये गवर्नमेंट की वैकेंसी है, सभी स्टेट वाले फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। आपका एज जो काउंट होगा एक फरवरी दो हज़ार बाईस से काउंट होगा, यानी आपके डेट ऑफ बर्थ को एक फरवरी दो हज़ार बाईस से माइनस किया जाएगा। तीस साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर आप जनरल हैं तो, अगर आप S C S T O B C हैं तो आपको एज में रिलैक्सेशन मिलेगा। अब यहाँ पे टोटल जो वैकेंसी है एक सौ तैंतीस वैकेंसी है, अलग यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। जो सिविल के लिए अड़सठ है, सिक्सटी एट है, वहीं जो बात करें इलेक्ट्रिकल के लिए जो चौंतीस है और जो आपको मैकेनिकल के लिए है इकतीस है। तो दोस्तों अब आगे बात करें आपके जो है एप्लीकेशन फ़ीस की, इसमें जो है जनरल, ओबीसी और ईबीएस वालों का जो फीस लगेगा दो सौ पंचानवे रुपये लगेगा। बाकी अदर कैटेगरीज जो है एससी एसटी का फीस इसमें नहीं लगेगा, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है, S C S T O B C और एक्स सर्विसमैन कैटेगरी वालों का फीस नहीं लगने वाला है।
तो दोस्तों आप फॉर्म कहाँ अप्लाई करोगे, आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे देख सकते हैं W W dot N H P C dot India dot com पर जाकर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करें दोस्तों आपका Selection Process का, तो आपका Selection Process में सबसे पहले आपका जो है रिटन टेस्ट होगा, यहाँ जैसे आप देख सकते हैं, ठीक है। आपका सेंटर की बात करें तो आपका जो है बाईस सिटी में, ठीक है, बाईस शहरों में आपका अलग अलग सेंटर होगा, हर ऑल ऑफ इंडिया, ठीक है, सभी इंडिया के सभी स्टेट में। तो ये ऑल इंडिया लेवल की वैकेंसी है, तो इंडिया, ठीक है, तो सभी स्टेट में जो है इसका अलग अलग जो सिटी में बाईस शहरों में इसका जो है सेंटर होगा। अब बात कर लें इसमें आपका Exam Pattern की, इसमें जो आपका क्वेश्चन आएगा हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आएगा। टोटल जो क्वेश्चन आएंगे इसमें दो सौ क्वेश्चन आएंगे। आपको जो टोटल समय दिया जाएगा इस पर तीन घंटे का समय दिया जाएगा। टोटल मार्क्स जो होंगे बीस मार्क्स होगा। अब बात करें इसमें आपको जो हर क्वेश्चन के लिए एक मार्क्स मिलेगा और इसमें नेगेटिव मार्किंग वन बाई फोर्थ इसमें नेगेटिव मार्किंग है। जहां पर आप देख सकते हैं आपका क्वेश्चन पेपर तीन पार्ट में डिवाइड होगा। जो पहला होगा एक सौ चालीस क्वेश्चन जो है आपके कंसर्न डिसिप्लिन यानी आपके जो है ब्रांच से पूछे जाएंगे, वहीं तीस क्वेश्चन आपके जनरल अवेयरनेस से पूछे जाएंगे, वहीं तीस क्वेश्चन ही आपके जो है रीजनिंग से पूछे जाएंगे। तो दोस्तों अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आपको इस चैनल पर डेली जो है गवर्नमेंट वैकेंसी से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन लेकर आते रहते हैं। तो अब भी अगर इस वैकेंसी से रिलेटेड आपको कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। और साथ में जो है आपका Notification का लिंक जो है वीडियो के Description बॉक्स में आपको प्रोवाइड करा देंगे। एक बार आप Notification डाउनलोड करके खुद जो है एक बार खुद से पढ़ लीजिएगा और साथ में हमारे study hub warriors Telegram channel को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट गवर्नमेंट वैकेंसी से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन लेकर। तब तक के लिए bye, take care, thank you, best of luck.